नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, this is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. दोस्तों यहाँ पर लो अर्थ ऑर्बिट यानी LEO ज़्यादा चर्चे में है, यानी DRDO से संबंधित, अंतरिक्ष से संबंधित जो भी आपके क्वेश्चंस हैं इससे रिलेटेड वो बनेंगे। मिशन शक्ति से जुड़ा हुआ ये चैप्टर रहेगा आपका, जो आपके एग्जाम के हर क्वेश्चंस को थोड़े से जल्दी सॉल्व कराने की कोशिश करेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस प्रोग्राम को, देखते हैं क्या क्या है इस प्रोग्राम में। देखिएगा, मिशन शक्ति से रिलेटेड आपको जो भी नॉलेज है यहाँ पर हम आपके सामने जो है प्रत्यक्ष दर्शन करते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में मिशन शक्ति के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि इस मिशन के बाद भारत अंतरिक्ष में दुनिया की चौथी सबसे बड़ी महाशक्ति बन गया है। तो एक चीज़ नोट करने वाली है कि ये मिशन शक्ति प्रोग्राम अंतरिक्ष से रिलेटेड है और चौथा सबसे बड़ा देश बन चुका है। अब बात करते हैं आगे कि मिशन शक्ति के तहत भारत ने सैटेलाइट को निशाना बनाने वाली मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। तो सैटेलाइट से जुड़ा हुआ प्रश्न है जो मिसाइल से रिलेटेड है, ठीक है। तो मिसाइल का सफल परीक्षण किया है भारत ने। इस मिशन के जरिए लो अर्थ ऑर्बिट यानी LEO में मौजूद एक सैटेलाइट को मार गिराया है। इसके अलावा अगर नेक्स्ट पॉइंट पर बात करें, भारत की ओर से DRDO ने यह परीक्षण किया है। तो ऑप्शन में आपका इसरो भी रहेगा, DRDO भी रहेगा और बहुत सारी चीज़ें रहेंगी। तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है DRDO, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ समझ लीजिएगा कि DRDO के जो अभी प्रमुख हैं वो हैं आपके GS रेड्डी, और GS रेड्डी को अभी हाल ही में 2019 में मिला था एक मिसाइल पुरस्कार, ठीक है, मिसाइल अवार्ड मिल, मिला था GS रेड्डी को। और इसरो के अगर अध्यक्ष की बात करें तो के सिवान, तो इसरो के प्रमुख है के सिवान। नेक्स्ट चीज बात करते हैं यहाँ पर, विदित हो कि एंटी सैटेलाइट वेपन एक ऐसी मिसाइल है दोस्तों जिसके जरिए अंतरिक्ष में घूम रहे सैटेलाइट को निशाना बनाया जाता है। इसके अलावा अगर चौथी ऐसी महाशक्ति है भारत, तो उसके पहले भी बहुत सारे ऐसे देश होंगे, यानी बहुत सारे की बात आती है तीन, तो तीन देश हैं, उसमें अमेरिका, रशिया और चाइना। तो यहाँ पर अमेरिका, रूस और चीन को यह उपलब्धि पहले से हासिल थी, अब यह भारत बन गया है हमारा चौथा देश। नेक्स्ट चीज अगर डिस्कस करते हैं नरेंद्र मोदी के ये उपलक्ष्य की बात है, तो यहाँ पर नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करा था कि mission Shakti was a highly complex one conducted at extremely high speed with remarkable precision. It shows the remarkable dexterity of India's outstanding scientists and the success of our space program.
अगर नरेंद्र मोदी की बात करें तो नरेंद्र मोदी एक ऐसे सरकार के उपलक्ष्य में हैं जो कई दशकों से ये प्रयास हो रहा था, 2012 में भी होने वाला था, लेकिन कहीं ना कहीं ये प्रयास अब जाके हुआ है एक दशक बाद। अब हम आपको बता देते हैं क्यों, क्योंकि ये काफ़ी खतरनाक प्रयास था, काफ़ी खतरनाक परीक्षण था एल ई ओ यानी लो अर्थ ऑर्बिट का। इस मिशन शक्ति में कांग्रेस की सरकार में भी ये प्रयास स्टार्ट करने वाले थे, लेकिन वो सफल होने के कगार पर थे और उनको परीक्षण में नहीं लाया गया। ये उतना ही भयानक था जितना एक अमेरिका के शासनकाल में, एक बराक ओबामा के शासनकाल में जब पाकिस्तान में ओसामा बिन लादेन को मारा था, उतना ही उसके लिए आसान नहीं था, क्योंकि ओसामा बिन लादेन की एग्जैक्ट पोजीशन नहीं मालूम थी। ये उतना ही खतरनाक था कि सफल होगा या नहीं होगा, इसके लिए DRDO ने ये पहल की। ठीक है, अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट कमेंट पर। मोदी साहब का जो नेक्स्ट कमेंट है, इस पर लिखा हुआ है कि मिशन शक्ति जो स्पेशल टू रीजंस हैं, India is only the fourth country of acquire such a specialised and modern capability. तो फोर्थ कंट्री हो गया, इस पर हम डिस्कस कर चुके हैं। इंटायर एफर्ट इज इंडिजीनियस, यानी इसमें बताया गया है कि ये पूर्णतः भारतीय है, इसमें सभी जो कार्य हुए हैं भारत के द्वारा ही संपन्न हुए हैं, अदर कोई भी देश का इसमें कोई भी हाथ नहीं है। तो समस्या बात इस बात की है कि हमेशा हम जो वेपन्स खरीदते रहे हैं वो हमेशा किसी देश के हुए या फिर कहीं देश से हमने पार्ट खरीदे, उनको बनाया, लेकिन कहीं ना कहीं कोई भी देश हमारा सहयोग करता रहा। लेकिन इस मिशन में हमारा इंडिया, हमारा DRDO ही ने ही पूरी 100% पहल की है। ठीक है, अगर नेक्स्ट पॉइंट पर बात करें, India stands tall as space power. ठीक है, अगली चीज़ जो है इंपॉर्टेंट आपके लिए, मिशन क्यों खास है आखिर जान लेते हैं। यहाँ पर यह मिशन भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस मिशन के तहत भारत जल, नभ और थल के अलावा अंतरिक्ष में भी दुश्मन की हरकतों पर नज़र रख सकता है। अर्थात अगर कोई दुश्मन देश अंतरिक्ष में सैटेलाइट के जरिए भारत पर नज़र रख, रख रहा है या फिर जासूसी कर रहा है तो भारत उसकी मिसाइल को नष्ट कर सकता है। तो ये मिशन इसलिए खास है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट पर बात कर लेते हैं कि सैटेलाइट को सफलतापूर्वक निशाना बनाया गया है। प्रधानमंत्री ने ये कहा कि भारत ने जो किया है वह भारत के वैज्ञानिकों और सामरिक और आर्थिक प्रगति का प्रतीक है। ठीक है, अगर जियो और L E O, M E O तीन चीज़ें अगर हम देखें इस मैप के ज़रिए, तो low earth orbit, middle earth orbit और जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट। ठीक है, अगर इसी के तहत अगर हम आगे बढ़ जाते हैं तो क्या है एंटी सैटेलाइट यानी ए सैट मिसाइल? तो यहाँ से क्वेश्चंस जो है बनने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और उसी तरीके से जिस तरीके से यहाँ पर हम बताने जाते हैं, बताना चाहते हैं कि एंटी सैटेलाइट मिसाइल यानी ए सेट क्या है, यह मिसाइल किसी भी देश को अंतरिक्ष में सैन्य ताकत देने का काम करता है। क्लियर। अगला पॉइंट अगर बात करें ए सेट में, तो एंटी सैटेलाइट वेपन एक ऐसी मिसाइल होती है जिसके जरिए अंतरिक्ष में घूम रहे सैटेलाइट को निशाना बनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं कि यह मिसाइल धरती से कई किलोमीटर दूर ऑपरेशन को अंजाम दे सकते हैं। बिल्कुल, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगर इसी के तहत अगर ती, तीन पॉइंट पर और हम डिस्कस करना चाहें तो स्मारक सामरिक दृष्टि से इस्तेमाल सैटेलाइट को मार सकता है। यह मिसाइल किसी भी देश के कम्युनिकेशन सिस्टम को ख़त्म कर सकता है। बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। युद्ध के समय दुश्मन देश के सैटेलाइट को मार गिराया जा सकता है, ये तो आज किया है। अब देखते हैं, एक इसरो द्वारा जारी की गई तस्वीर में ये पाया गया कि उन्होंने ये दावा किया है कि ये आप जो चित्र देख रहे हैं पॉइंट में, तो कहीं ना कहीं ये एक ऐसी तस्वीर आपके दिमाग में क्लिक होती होगी कि तारे हैं कि सूर्य हैं कि क्या है। जी नहीं, यहाँ पर अगर देखा जाए ध्यान से तो पूरे अगर स्पेस की बात करें, अंतरिक्ष की बात करें, तो ये जितने भी पॉइंट आपको दिख रहे हैं, इसमें सभी पॉइंट पूरे वर्ल्ड के इतने उपग्रह, इतने सैटेलाइट यहाँ पर कार्यरत हैं। तो आप समझ सकते हो कि जो DRDO ने कार्य किया है, किस तरीके से किया है, सब चीज़ स्वदेश से निर्मित चीज़ों का उपयोग करके और इस कार्य को अंजाम दिया है। इसमें किसी भी देश का हाथ नहीं है, स्वयं खुद DRDO ने ही इसको एक दशक से तैयार करके इस मिशन में सफलता पाई है। तो यहाँ पर यह वीडियो आपके लिए काफ़ी कारगर साबित हुआ। अगर आप नए हैं तो जय हिंद जरूर लिखिएगा और DRDO जिंदाबाद ज़रूर लिखिएगा। और आपको बता दें किस पर आपको वीडियो चाहिए, किस मेथड पर वीडियो चाहिए, किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, नीचे जरूर जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो जय हिंद ज़रूर लिखिएगा। आपको बता दें हम ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे जिससे आप किसी भी एग्ज़ाम को आसानी से क्रैक कर जाएंगे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।